हेलो बच्चों, पिछली कक्षा में हमने पाठ छह समाप्त किया था। आज हमारा पाठ है पाठ सात, मेरी कहानी। तो आइए बच्चों, पढ़ते हैं इस पाठ को। पाठ सात, मेरी कहानी। आइए देखते हैं इस कहानी का पाठ परिचय। यह कहानी भारत के पूर्व प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की आत्मकथा का अंश है। इसमें उन्होंने अपने बारे में बताया है। आइए पढ़ते हैं। बच्चों, यह कहानी है हमारे पूर्व प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की, जिसमें उन्हीं के बारे में बताया गया है। आइए बच्चों, पढ़ते हैं इस कहानी को। मई के आखिरी में हम लोग लंदन पहुँचे। हैरो में दाखिल होने की दृष्टि से मेरी उम्र कुछ अधिक थी, क्योंकि मैं उन दिनों पंद्रह बरस का था। यह मेरी खुशकिस्मती ही थी कि मुझे वहाँ जगह मिल गई। मेरे परिवार के लोग पहले तो यूरोप के दूसरे देशों की यात्रा को चले गए और फिर कुछ महीनों बाद हिंदुस्तान लौट आए। मई के आखिर में हम लोग लंदन पहुँचे। वहाँ मेरी उम्र बहुत अधिक थी। लगभग उन दिनों मैं था पंद्रह वर्ष का। मेरी खुशकिस्मती थी कि वहाँ मुझे जगह मिली और मेरे परिवार के लोग यूरोप के दूसरे देशों की यात्रा कर रहे थे, लेकिन बाद में वो हिंदुस्तान ही लौट आए। इससे पहले मैं अजनबी आदमियों में बिल्कुल अकेला कभी नहीं रहा था, इसलिए मुझे बड़ा ही सूना सूना सा मालूम पड़ता और घर की याद सताती थी। लेकिन यह हालत ज़्यादा दिनों तक नहीं रही। कुछ हद तक मैं स्कूल की ज़िंदगी में हिल मिल गया और पढ़ाई तथा खेलकूद में लगा रहने लगा, लेकिन मेरा पूरा मेल कभी नहीं बैठा। मैं कभी भी अजनबियों के बीच नहीं रहा, तो मुझे बहुत ही खाली लगता था और मुझे घर की याद भी आती थी। मैं बाद में स्कूल में पढ़ाई में खेलकूद में लगा रहने लगा, हिल मिल गया, लेकिन मेरा कभी उन लोगों के साथ सामंजस्य नहीं बैठा। हमेशा मेरे दिल में यह ख्याल बना रहता कि मैं इन लोगों में से नहीं हूँ और दूसरे लोग भी मेरे बारे में यही ख्याल करते होंगे। कुछ हद तक मैं सबसे अलग अकेले ही रहा, लेकिन कुल मिलाकर मैं खेलों में पूरा पूरा हिस्सा लेता था। खेलों में मैं चमका चमकाया कभी नहीं, लेकिन मेरा विश्वास है कि लोग यह मानते थे कि मैं खेल से पीछे हटने वाला भी न था। मैं उन लोगों को नहीं समझ पा रहा था, ना ही वो। मैं अकेला अकेला सही रहता था, लेकिन मैं खेलों में ज़रूर हिस्सा लेता था और लोग भी ये बहुत अच्छे से जान गए थे कि मैं खेल से कभी पीछे नहीं हट सकता। शुरू में मुझे नीचे के दर्जे में भर्ती किया गया क्योंकि मुझे लैटिन कम आती थी, लेकिन फ़ौरन ही मुझे तरक्की मिल गई। कई बातों में और खासकर आम बातों की जानकारी में मैं अपनी उम्र के लड़कों से आगे था। मेरी दिलचस्पी के विषय बहुत थे और मैं अपने ज़्यादातर सहपाठियों से ज़्यादा किताबें और अखबार पढ़ता था। मुझे याद है कि मैंने पिताजी को लिखा था कि अंग्रेज़ लड़के बड़े मट्ठर होते हैं, क्योंकि वे खेलों के सिवा और किसी विषय पर बात ही नहीं कर सकते। लेकिन मुझे इसमें अपवाद भी मिले थे, खास तौर पर ऊपर के दर्जों में। सबसे पहले मुझे सबसे नीचे का दर्जा मिला। मुझे लैटिन कम आती थी, लेकिन मुझे तुरंत ही तरक्की मिल गई। कुछ बातों में खासकर मुझे रुचि थी, जैसे किताबें पढ़ना, अखबार पढ़ना। मुझे याद है कि मैंने अपने पिताजी को भी लिखा था कि ये जो अंग्रेज़ लड़के होते हैं ना, ये बड़े ही मट्ठर होते हैं। इन्हें खेल कूद के अलावा किसी विषय में कोई रुचि नहीं। लेकिन मुझे यहाँ पे कुछ अपवाद भी मिले। स्कूल में अच्छा काम करने के लिए मुझे जीएम ट्रेवेलियन की गैरीबाल्डी संबंधी एक पुस्तक इनाम में मिली थी। इस पुस्तक में मेरा मन ऐसा लगा कि मैंने फ़ौरन ही इस माला की बाकी किताबें भी खरीद ली और गैरीबाल्डी की पूरी कहानी बड़े ध्यान से पढ़ी। हिंदुस्तान में भी इसी तरह की घटनाओं की कल्पना मेरे मन में उठने लगी। मैं आज़ादी की बहादुराना लड़ाई के सपने देखने लगा। मेरे मन में इटली और हिंदुस्तान अजीब तरह से मिलजुल गए। स्कूल में मैं बहुत अच्छा काम कर रहा था। इसके लिए मुझे जो जीएम ट्रेवेलियन की गैरीबाल्डी संबंध एक पुस्तक थी, वो मुझे इनाम में मिली। तो मैंने क्या किया, इस पुस्तक की जितनी भी किताबें थी, यानी कि इस पुस्तक की श्रृंखला की जितनी भी किताबें थी, मैंने सब खरीद ली और मैंने उन्हें बड़े ही ध्यान से पढ़ा। हिंदुस्तान में भी ऐसी घटनाएँ होती थी जो मेरे मन में उठने लगी।
आज़ादी की बहादुर लड़ाई मुझे सपने में देखने को मिली और मैंने अपने मन में क्या देखा कि इटली और हिंदुस्तान एक हो गए। इन ख्यालों के लिए हैरो कुछ छोटी और तंग जगह मालूम होने लगी और मैं ज़्यादा बड़े क्षेत्र में जाने की इच्छा करने लगा। इसलिए मैंने पिताजी को इस बात के लिए राज़ी कर लिया। मैं हैरो में सिर्फ़ दो बरस रहकर वहाँ से चला गया। यह दो बरस का समय वहाँ के निश्चित साधारण समय से बहुत कम था। मेरे मन में क्या आने लगा कि ये जो हैरो जगह है, वहाँ मैं ज़्यादा नहीं रह सकता। मुझे बहुत तंग होना पड़ा। मुझे बिल्कुल भी वहाँ मज़ा नहीं आया। इसलिए मैंने वापस आने के लिए पिताजी से बात की कि मैं दो बरस में वापस आ जाऊँगा और यह वहाँ के समय का कोई निश्चित समय नहीं था। 1907 में अक्टूबर के शुरू में मैं कैम्ब्रिज के ट्रिनिटी कॉलेज में पहुँच गया। उस समय मेरी उम्र सत्रह या अठारह बरस के लगभग थी। मुझे इस बात की बेहद खुशी हुई कि अब मैं अंडर ग्रेजुएट हूँ। स्कूल के मुकाबले यहाँ मुझे जो चाहूँ सो करने की काफ़ी आज़ादी मिलेगी। मैं लड़कपन के बंधन से मुक्त हो गया था और यह महसूस करने लगा कि आखिर मैं भी अब बड़ा होने का दावा कर सकता हूँ। मैं ऐंठ के साथ कैम्ब्रिज के विशाल भवनों और उसकी तंग गलियों में चक्कर काट, काटा करता। यदि कोई जान पहचान वहाँ मिल जाता तो बहुत खुश होता। 1907 में अक्टूबर में मैंने कैम्ब्रिज के ट्रिनिटी कॉलेज में दाखिला लिया। उस समय मेरी उम्र सत्रह या अट्ठारह वर्ष की थी। मुझे बहुत खुशी थी कि मैं ग्रेजुएट होने वाला हूँ। अब मुझे आज़ादी है कुछ भी करने की। मुझे बहुत गर्व था कि मैं कैम्ब्रिज के विशाल भवनों में चक्कर काटा करता और यदि मुझे वहाँ कोई मेरी जान पहचान का मिल जाता तो मुझे बहुत ही खुशी होती। कैम्ब्रिज में मैं तीन साल रहा। ये तीनों साल शांतिपूर्वक बीते। धीरे धीरे धीमी धीमी बहने वाली कैम नदी की तरह ये साल बड़े आनंद में बीते। इनमें बहुत से मित्र मिले, कुछ अध्ययन किया और कुछ खेले। मैंने प्राकृतिक विज्ञान का कोर्स लिया था।
मेरे विषय थे रसायन शास्त्र, भूगर्भ शास्त्र और वनस्पति शास्त्र, परंतु मेरी दिलचस्पी इन्हीं विषयों तक सीमित न थी। कैम्ब्रिज या छुट्टियों में लंदन अथवा दूसरी जगहों जगहों में मुझे जो लोग मिले वे साहित्य, इतिहास के बारे में, राजनीति और अर्थशास्त्र के बारे में बातचीत करते थे। पहले तो ये बातें मुझे बड़ी मुश्किल मालूम हुई, परंतु जब मैंने कुछ किताबें पढ़ी तब सब बातें समझने लगा। हम लोग अपने आप को बड़ा अकलमंद समझते थे। कैम्ब्रिज में मैं तीन साल रहा। वो साल मेरे बहुत ही शांति से बीते। धीरे धीरे वहाँ पे मेरे मित्र भी बने, मैं पढ़ा भी, मैं खेला भी और मैंने कोर्स लिया प्राकृतिक विज्ञान का, जिसमें मेरे विषय थे रसायन शास्त्र, भूगर्भ शास्त्र और वनस्पति शास्त्र। परंतु मेरी रुचि अन्य विषयों में सीमित न थी। छुट्टियों में लंदन और दूसरी जगह के लोग जो साहित्य के बारे में, इतिहास के बारे में, राजनीति और अर्थशास्त्र के बारे में बात करते थे, मुझे वो सुनना ज़्यादा अच्छा नहीं लगता था। लेकिन जब मैंने उनकी किताबें पढ़ी तो मुझे वो भी अच्छी लगने लगी, समझ में आने लगी, क्योंकि हम लोग अपने आप को बड़ा ही समझदार मानते थे। जब मैं कैम्ब्रिज में था तभी यह सवाल उठ खड़ा हुआ था कि मुझे कौन सा करियर चुनना चाहिए। कुछ दिनों के लिए इंडियन सिविल सर्विस की बात भी सोची गई। उन दिनों उसमें एक खास आकर्षण था, परंतु न तो पिताजी ही उसके लिए बहुत उत्सुक थे और न ही मैं, अतः यह विचार छोड़ दिया गया। इसका मुख्य कारण यह भी था कि उसके लिए अभी मेरी उम्र कम थी। मैंने कैम्ब्रिज में जब अपनी डिग्री ली तब मैं 20 वर्ष का था और उन दिनों इंडियन सिविल सर्विस के लिए उम्र की मियाद 22 से लेकर 24 वर्ष तक थी। पिताजी और माँ दोनों ही यह चाहते थे कि इतने दिनों तक अलग रहने के बाद उनके पास ही रहूँ। बस पासा पुश्तैनी पेशे यानी वकालत के पक्ष में पड़ा और मैं इनर टेंपल में भर्ती हो गया। 1910 में अपनी डिग्री लेने के बाद मैं कैम्ब्रिज से चला गया। जब मैं कैम्ब्रिज में था तो ही ये सवाल उठा कि मुझे क्या करियर चुनना चाहिए। मैंने सोचा इंडियन सिविल सर्विस के बारे में, क्योंकि उस समय उसमें बहुत ही खास आकर्षण था, लेकिन ना तो उसके लिए पिताजी राजी थे और ना ही मैं, तो मैंने ये विचार छोड़ दिया।
और एक बात यह भी थी कि उसके लिए मेरी उम्र कम थी। उसमें ज़रूरत थी 22 से 24 वर्ष की, मेरी उम्र थी 21 वर्ष। अब पिताजी और माँ ने क्या सोचा कि बहुत दिन हो गए, मैं उनके पास ही रहने लगूं और जो अपना पुश्तैनी पेशा है वकालत का, वो ही करूँ। उसके बाद क्या हुआ, इनर टेंपल में मैं भर्ती हो गया। 1910 में अपनी डिग्री लेने के बाद मैं कैम्ब्रिज से चला आया। आइए देखते हैं इस कहानी का उद्देश्य। उद्देश्य अपने अनुभवों को दूसरों को साझा करना। इस कहानी में यह बताया है कि जो हमारे पास हमारे अनुभव हैं, उन्हें हम दूसरों के साथ शेयर करें, उनसे साझा करें, उनके साथ अपने अनुभवों को बांटें। आइए देखते हैं इसके शब्दार्थ। बरस, वर्ष, मेल, सामंजस्य, दिलचस्पी, रुचि, अपवाद, परंपरा से अलग, माला, श्रृंखला, ऐंठ, गर्व। अब इसके बाद आती है वर्तनी। वर्तनी में देखते हैं पंद्रह में हम बिंदी हटा के आधा न लिख सकते हैं। संबंधी में हम पहली बिंदी हटा के आधा मैं और दूसरी बिंदी हटा के आधा न लिख सकते हैं। हिंदुस्तान में हम बिंदी हटा के आधा न लिख सकते हैं। कैम्ब्रिज में हम बिंदी हटा के आधा मैं लिख सकते हैं। बंधन में भी हम बिंदी हटा के आधा न लिख सकते हैं। आनंद में भी हम बिंदी हटा के आधा न लिख सकते हैं और परंतु में भी हम बिंदी हटा के आधा न लिख सकते हैं। अब इसके बाद इसमें दी है कुछ आगत शब्द, तो देखते हैं। दाखिल अरबी का है, खुशकिस्मती अरबी का है, हालत अरबी का, ज़्यादा अरबी का, हद अरबी का, स्कूल अंग्रेजी का, ख्याल अरबी का, फौरन अरबी का, अखबार अरबी का, कॉलेज अंग्रेजी का, बेहद फारसी और अरबी दोनों का, काफ़ी फारसी का, कोर्स अंग्रेजी का, किताबें अरबी का, करियर अंग्रेजी का। अब इसमें हमें कुछ मुहावरे भी दिए हैं, तो देखते हैं बच्चों मुहावरे। सूना सूना मालूम पड़ना, अकेला अनुभव करना, हिल मिल जाना, अभ्यस्त हो जाना। और अब यहाँ पे हमारा आता है अभ्यास कार्य। और अभ्यास कार्य में आप सब जानते हैं आता है हमारा बहुविकल्पीय प्रश्न। बहुविकल्पीय प्रश्न में आप सब जानते हैं एक प्रश्न चार उत्तर, एक उत्तर सही वो हम बताएँगे। तो पहला देखते हैं बहुविकल्पीय प्रश्न। जवाहरलाल नेहरू कौन थे? भारत के प्रधानमंत्री, भारत के रक्षा मंत्री, भारत के राष्ट्रपति या मंत्री? तो कौन थे वो? भारत के प्रधानमंत्री।
दूसरा प्रश्न देखते हैं, हैरो स्कूल कहाँ था? अमेरिका, लंदन, भारत या चीन? कहाँ था? लंदन में। तीसरा देखते हैं, नेहरू जी सहपाठियों से ज़्यादा क्या पढ़ते थे? अखबार, किताबें किताबें अखबार, इनमें से कोई नहीं। तो उत्तर क्या है इसका? किताबें अखबार। चौथा प्रश्न देखते हैं, नेहरू जी को किस बात की खुशी हुई थी? ग्रेजुएट होने की, अंडर ग्रेजुएट होने की, इंटर करने की, इनमें से कोई नहीं। किसकी हुई थी? अंडर ग्रेजुएट होने की। कैम्ब्रिज में नेहरू जी कितने वर्ष रहे? चार वर्ष, दो वर्ष, तीन वर्ष, पाँच वर्ष। कितने वर्ष रहे? तीन वर्ष। ये हो गए बहुविकल्पीय प्रश्न। अब इसके बाद आता है बच्चों हमारा लिखित प्रश्न। तो लिखित प्रश्न का प्रश्न क्या क्या है? निम्नलिखित वाक्यों में रिक्त स्थानों की पूर्ति कोष्टक में दिए उचित शब्दों से कीजिए। अब यहाँ साइड में हमें कुछ शब्द दिए हैं जो खालिस्तान के लिए उचित होंगे, वो हम खालिस्तान में भरेंगे। तो पहला देखते हैं, लेकिन यह हालत खालिस्तान दिनों तक नहीं रही, ज़्यादा कम। तो इसका उत्तर क्या है? ज़्यादा। दूसरा देखते हैं, यह मेरी खालिस्तान ही थी, खुशकिस्मती या चंचलता। तो इसका उत्तर क्या है? खुशकिस्मती। तीसरा देखते हैं, शुरू में मुझे नीचे के खालिस्तान में भर्ती किया गया, कमरे या दर्जे। तो इसका उत्तर क्या है? दर्जे। चौथा देखते हैं, लेकिन खालिस्तान ही मुझे तरक्की मिल गई, तुरंत या फौरन। तो इसका उत्तर क्या है? फौरन। यहाँ क्या लिखेंगे? फौरन। पांचवा, मैंने खालिस्तान विज्ञान का कोर्स लिया था, प्राकृतिक या रसायन। तो इसका उत्तर क्या है? प्राकृतिक। अब बच्चों इसके बाद आता है हमारा ख प्रश्न। तो ख प्रश्न देखते हैं, निम्नलिखित वाक्यों में सही के सामने स और गलत के सामने ग लिखिए। तो पहला है, नेहरू जी हैरो में केवल दो बरस ही रहे, सही। तीसरा, नेहरू जी के अनुसार हैरो स्कूल उनके लिए अधिक बड़ा था, सही। तीसरा देखते हैं, नेहरू जी ने 20 वर्ष की उम्र में अपनी डिग्री ली थी, सही।
चौथा, पढ़ाई के बाद नेहरू जी ने वकालत की। गलत। अब बच्चों, आता है हमारा गै प्रश्न तो गै प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित वाक्यों के सामने भवनों और उसकी तंग गलियों में चक्कर काटा करता था। इसका मुख्य कारण यह भी था कि उसके लिए अभी मेरी उम्र कम थी। मैं लड़कपन के बंधन से मुक्त हो गया था। मई के आखिर में हम लोग लंदन पहुँचे। मैं अपनी उम्र के लड़कों से आगे था। तो पहला क्या है? मई के आखिर में हम लोग लंदन पहुँचे। दूसरा क्या है? मैं अपनी उम्र के लड़कों से आगे था। तीसरा है, मैं लड़कपन के बंधन से मुक्त हो गया था। और चौथा क्या है? नेहरू जी कैम्ब्रिज के विशाल भवनों और उसकी तंग गलियों में चक्कर काटा करता था। इसका मुख्य कारण यह भी था कि उसके लिए अभी मेरी उम्र कम थी। ये हुआ पांचवा। अब हमने कहानी के अनुसार यहाँ पे क्रमांक दे दिए हैं। और इसी के साथ बच्चों, यहाँ पे हमारा पाठ समाप्त होता है। बच्चों, मुझे लगता है आप सभी को पाठ सात बहुत ही अच्छे से समझ में आया होगा। अब आप सब बच्चे इस पाठ का बहुत ही अच्छे से अभ्यास करेंगे और हम आपको मिलेंगे अगली कक्षा में। तब तक के लिए आप सभी बच्चे अपना ध्यान रखिए।